नमस्कार मित्रों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को लेकर चर्चा करने जा रहे हैं। कई लोग भगवान की पूजा करते समय अगरबत्ती जलाने का कार्य करते हैं, कई लोग धूप भी जलाते हैं, कई लोग दीप जलाने का भी कार्य करते हैं। इस समय पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने यह बताया था कि अगरबत्ती जलाने के क्या-क्या हानियाँ हो सकती हैं। आप लोग देखते होंगे मंदिर में भी कई लोग जो भक्त हैं वो जा कर के अगरबत्ती जलाते हैं। वीडियो में हमने बताया था कि अगरबत्ती जलाने के क्या-क्या हानियाँ हो सकती हैं। आज चर्चा करेंगे कि अगरबत्ती जलाने का जो सही समय है, अगरबत्ती तो जलाना ही नहीं चाहिए, परंतु यदि हम भगवान की आराधना कर रहे हैं, यदि दीप इत्यादि भी जला रहे हैं, यदि धूप इत्यादि भी जला रहे हैं, तो उसका जो सही समय है वह क्या हो सकता है, इसी विषय को लेकर आज चर्चा करेंगे। तो यदि आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करके जुड़ जाइए ताकि ऐसी ही बहुमूल्य जानकारियां आप तक समय से पहुंच सके। तो आइए विस्तार से चर्चा करते हैं कि भगवान के समक्ष जो है धूप, जो दीपक है, या अपने श्रद्धा भाव को प्रकट करने का उचित समय क्या है और किस प्रकार से हम भगवान के समक्ष अपनी जो श्रद्धा भाव है उसको प्रकट कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि सायंकाल, जिसे गोधूली बेला कहा जाता है, उस समय जो है भगवान की पूजा आराधना करना चाहिए। आप मंदिरों में देखते होंगे कि आमतौर पर जो सायंकाल की आरती की जाती है वो गोधूली बेला में की जाती है। गोधूली बेला वह समय होता है जब समय ना दिन होता है ना रात्रि होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि भगवान ने जो समय निर्धारित किया है या शास्त्रों ने जो समय निर्धारित किया है, यह समय होता है सायंकाल के छः बजे से लेकर के सायंकाल के सात बजे का जो समय होता है, यह सबसे उचित समय माना गया है भगवान की आराधना करने के लिए, दीपक इत्यादि जलाने के लिए, जो धूप है वो जलाने के लिए, अपनी श्रद्धा भाव को प्रकट करने के लिए। परंतु कई लोग गलती से रात्रि आठ बजे के बाद पूजा इत्यादि का कार्य करते हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि रात्रि आठ बजे के बाद यदि आप किसी प्रकार की पूजा करते हैं या धूप जलाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं और भगवान को श्रद्धा भाव से यह प्रकट कर रहे हैं, तो वह तामसिक पूजा में चला जाता है, उसे तमोगुणी पूजा कहा जाता है। और ऐसी जो पूजाएं हैं, ऐसी जो श्रद्धा भाव जो हम भगवान के प्रति प्रकट कर रहे होते हैं, दुर्भाग्य से वह भगवान को ना जा करके जो नकारात्मक शक्तियां हैं, जिन्हें हम प्रेत कहते हैं, जिन्हें हम पिशाच कहते हैं, जिन्हें हम ब्रह्म राक्षस कहते हैं, उन तक पहुंच जाती हैं। और वो चीज़ें जो है हमारे जीवन में नकारात्मकता को लेकर के आती हैं और फिर हमें लगता है कि आखिरकार हमारे जीवन में नकारात्मकता आई किस प्रकार से। तो इसका कारण यही है कि जो हम सायंकाल सात बजे के बाद जो पूजा करते हैं वो सीधे-सीधे नकारात्मक शक्तियों तक चली जाती हैं। आप अपने जीवन में अनुभव कर सकते हैं कि जब आप रात्रि सात बजे के बाद पूजा करें और उससे पहले जो पूजा कर रहे हैं, उन दोनों पूजा में भी आपको यह अनुभव होगा कि कितनी बड़ी एक अंतर है। जब आप सात बजे के आसपास पूजा कर रहे होंगे तो आपके मन में एक सात्विकता का भावना होगा, और जब आप आठ बजे के बाद पूजा कर रहे होंगे तो आपके मन में नक-, नकारात्मक शक्ति का अनुभव आप कर सकते हैं, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार वह पूजा जो है वो तामसिक पूजा बताई गई है और रात्रि आठ से पहले जो पूजा की जाती है वही सात्विक है। इसीलिए आप देखते होंगे कि मंदिरों में और धार्मिक स्थानों पर सायंकाल की आरती की जाती है, जो पूजा की जाती है वो सात बजे के पहले ही की जाती है। इसीलिए मैं आप सभी से प्रार्थना करता हूं कि अगरबत्ती भूल कर भी नहीं जलाना चाहिए और जब भी पूजा करें तो साय सात बजे के पहले ही करें और साथ ही उसमें घी का दीपक अवश्य जलाना चाहिए। धूप इत्यादि जला सकते हैं, परंतु प्रयास यह करना चाहिए कि हम घी के दीपक ही जलाएं, क्योंकि इससे वातावरण भी शुद्ध होगा। जो हमारे वातावरण में वायु है वो भी शुद्ध हो जाएगी। हम जाने अनजाने सेवा का कार्य कर सकते हैं इसके माध्यम से। और अगरबत्ती क्यों नहीं जलानी चाहिए, आई बटन में आप देख सकते हैं इस वीडियो को जा करके, उसमें हमने बताया है कि अगरबत्ती जलाने के क्या-क्या हानियां हैं, तो इसलिए आप जा करके वो वीडियो देखिए कि अगरबत्ती जलाने से हमें क्या नुकसान हो सकता है। दीपक जलाने के बहुत सारे लाभ हैं। भगवान Shri Ram Ji ने जब रावण का वध कर दिया था, लंका से लौट करके अयोध्या को आए थे, तो उस समय त्रेता युग के अंदर शास्त्रों में ऐसी चर्चा की गई है, लिखा गया है कि सैकड़ों या लाखों दिए जलाए गए थे। तो आप देखिए शास्त्र भी हमें यह संकेत करते हैं कि अगरबत्ती जो है वो जलाना ही नहीं चाहिए। शास्त्रों में भी दीपक का उल्लेख कई स्थानों पे किया गया है, वेदों में भी दीपक का उल्लेख किया गया है। तो इस प्रकार से हमें समझने को मिलता है कि हमें सदैव दीपक ही जलाना चाहिए। शुद्ध घी के जो दीपक हैं वही जलाने से वातावरण को भी लाभ पहुंचता है और परमात्मा तक जो हमारी श्रद्धा भाव है वो भी पहुंचती है और कहीं ना कहीं व्यक्तिगत रूप से हमें भी लाभ होता है। तो इसीलिए दीपक ही जलाएं। आशा करता हूँ आज का यह जानकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी तक यह जानकारी पहुँच जाए। आप हमसे जुड़े रहिए ताकि ऐसी ही रोचक जानकारियाँ, ऐसी ही रोचक कथाएं आप तक पहुंचती रहें। हम जुड़ते हैं अति शीघ्र किसी नई कथा के साथ। तब तक आप भजन करते रहिए, सेवा का काम करते रहिए। धन्यवाद।